अब गई सामने चार बंदे हैं अगर हम यहाँ जीत जाते हैं इस फाइट को मैं क्लेच कर देता हूँ तो आज आपको लाइक करके सब्सक्राइब करना ही होगा फाइनली एक बंदा नौक दूसरा बंदा भी नौक थो भी खुल मिलाकर आचुके एक और नई वीडियो के साथ वापस और भाई इस वले मैंच में आज एक ऐसी फाइट आप लोगों को देखने को मिलेगी जहाना हम तीनों साइड से गर जाते हैं और फिर भी देखो हम वहाँ पे कैसे उस सिचेशन से बहार निकलते हैं फिलाल भाई सबसे पहले जैसे मिलिटरी बेस फूदे आज भाई लकली मेरे को गन मिली और उसके बाद मैं मैंने सीधा बंदो प्राश किया और ये मान लो कि आज इस बंदे को भी गन मिली इसलिए इसने सोचा कि साइड मैं वहां से चछ से कूद के भाग चुका हूं इसलिए मेरे पीछे आता है लेकिन इससे नहीं पता थे कि मेरे पास और लेड़ी गन है अब ये बंदा तो इस वाली बिल्डिंग में रह गया थे लेकिन बाकी के इसके टीमेट्स वहां पर थे इसलिए मैं एक बॉल फैक्ट दा हूं और सीधा इसी बिल्डिंग पर रश कर देता हूं पॉल आगे-आगे मैं उसके पीछे-पीछे दो बंदे स्पॉट हुए जैसे इसको फिनिश किया सीधियों से वाजाई बंदे की अब यार किलोज रेंड में वैक्टर को माद देना वो भी बिना हेलमेट की मतलब पॉसिबल था है नहीं फिलाल जैसी इस बंदे को पॉल ने फिनिश किया मैंने फशीट लगाई और यहां वाला ग्रेंड तो मतलब सब कुछ यह कह दा है कि भाई तुम्हारे साथ खूनी म माफ हैं तो मैंने जैसी ग्रेंड की पिन कीजी सामने बंदा था और यह ग्रेंड देखो भाई क्या ऐसा लगा तुम्हें यह ग्रेंड कमेंट करके जहू बताना पैंसर मतलब यह एक सीन ऐसा आने वाला आप खुद बखुद यह कोगे भाई यह साही में बहुत ही खतरनाक अब मिलिटरि क्लेर करने के बाद हम लोग आते हैं नोवो में क्योंकि प्लेट पाथ नोवो से भी था मगर हमें नोवो में कोई भी निखाए दिया अब इसके बाद में आप लोग को पता है कि जगा जगा पर ऐसी मसीन हैं जो कि हम लोग को बता देती कि इस समय होट ले रहे हैं कौन सा एरिया इस समय सबसे खतान लागए तो हमें पता चला कि फार्म मिल्टा की साइड बंदे हैं ठीए और यह मतलब मैंने एक चीज देखिए गाई यह अकसर सही भी होती है तो जैसे हम यह सब देखे यहां से आगे जाते हैं तो हमें लेकली वहां बंदे मिल भी जाते हैं और अब देखो तुम यहां वाली फैट अब जैसी यहां पर आए तभी बंदा है स्पॉर्ट हुआ पहले मुझे लगा यहां पर किवल एक ही बंदा है लेकिन एक करके पूरी स्कॉर्ट हो बाई यहां स्पॉर्ट हो जाती है जैसी इसको नॉक किया दूसरा पर आए जैसी गाड़ी से उतरे सबसे पहले मैंने फर्स गृट लगाई और भाई यह बंदा तो बहुत इसी मर गया अब जैसे मिस स्कॉर्ड को मा रहते हैं तो अम लोग यहां से निकली रहते हैं तो मेरको एक गाड़ी इधर दिखाए देती है और तभी कुछ फारीं के चोड़ दिया और सीधा इस डिरेक्शन को फॉलो किया और आप देखो गाई हम यहां क्या फॉसने वाले हैं अब यहां पता नहीं क्या दिख रहते हुए क्राउच हो नहीं रहाता पर जो भी है पॉल साथ में था उसमें को रिवाइव दिया है रिवाइव देने के बाद म भाई सबसे पहले उस बंदे को अगें नौक किया और उसके बाद मैं लगाई एक फसे गिट और सीधा आप रश करेंगे बहुत ही जादा लेट दूसरे बंदा भी मैं उत्रा और भाई पूरी स्कॉर्ड यहीं पे फिनिश होगी मगर जैसे स्कॉर्ड को मारा इस बॉर्ट को मारा हम यहां पर आए तब ही एक दूसरी टीम आती है और हम यहां घिर जाते हैं सबसे पहले हमने स्मोक किये उसके बाद मैं बनाये अपनी लिएक कवर अब सिचुवेशन ऐसी थी कि हम फश चुके थे लेकिन फिर भी कहीं नहीं थोड़ी बहुत उम्मेट थी तो हम लोगों ने सोचा कि पहले थोड़ा फ्लैंग कर लेते पीछे चलते और इन बंदों ने मुझे स्पॉट कर लिया था अब जैसे हम लोग कवर न आए तो हमने सोचा कि चलो रोटेशन देते हैं थोड़ा बहुत धी धीरे और यहां मैंने पॉल से मांगा हैलमेट मैंने बोला कि मिरे भाई ये हैलमेट तेरा बेकार नहीं जाएगा कि लच तो ज़रूर मारूंगा इस टीम पे तभी भाई पूरी स्कॉर्ट ने रश किया ये मान लो बहुत ही ज़ादा लिट थे मैं अगेन इनको लिट करने कुछ करता हूँ लेकिन अब टाइम था एक दूसर रोटेशन का जो कि बिलकुल उसी साइड में था जहां पहले थे अब गई सामने चार बंदे हैं अगर हम यहां जीत जाते हैं इस फाइट को मैं कलेच कर देता हूँ तो आज आपको लाइक करके सब्सक्राइब करना ही होगा फाइनली एक बंदा नौक दूसरा बंदा भी नौक अब हमें पता था कि यह टीम इस समय बहुत जादा वीक है रश करना तो बनता है तो सबसे पहले मैंने गेंट फैका एक और गेंट फैका शैक के पीछे तब ही बंदा बहर आया तीसरा बंदा भी नौक बचा लास्ट अच्छा लगाओ न ये सीन तो सब्सक्राइब जरू करना फिलाल इसके बाद में एक गाड़ी हम जिसको देखते हैं जो कि यहां पर आकर जाती है तो यहां पर के वाली है अकेले ही बंदा था जिसको कि अमने फिनिश कर दिया अब फिनिश करने के बाद जहाम इसकी गाड़ी के पास आते हैं तभी कहीं दूर से एक फैर आता है और जो कि साथ इसी करी टीमेट था अब यहां हमारी गाड़ी का फ्यूल खब हो चुका तो मैंने पॉल को बोला कि अगर एक अटो मैं समाहल लूँगा तू बच जा कि असकी गाड़ी लेक्या अब लेक्या एंड इस बंदे को भी नौक टिया अब लोग सोच रहोंगे कि यार इतना मस तो खेल रहे हैं लोग चिखन तो मिली जाएगा लेकिन कहानी में टूश तो आता ही है ना मेरे भाई तो जरूर आने वाला है तो इसके बाद में हम लोग यहां पर आये क्योंकि हमने इस गाड़ी को यहां आतो इस पॉर्ट किया था मतलब बंदा तो था तो मैं गरेंट की पिंचता हूँ क्योंक जरूर आता है लेकिन वोफात अलगती कि आज वह इसको डाऊस में था और सही मैर यह वंदा ना पता नी क्या खा कि आया था मैं इसको इतना मारता हूँ मैं स्प्रे देखे चोड़ देता हूँ कि चलो अब तो मर जाएगा लेकिन यह वंदा पज़ आता है और इसके बाद हो के दिया था कि चलो अब तो यह मर जाएगा पर जो भी वाई मानना पड़ेगा फिलाल फसीट लगाई और उसके बाद में एक और बंदा स्पॉट हुआ ड्रॉप पे आता हुआ अब यार आप लोगों को पता है कि ग्लोगल आईडी में अभी वीपीन लाया खेलने से सौट्स रिजिस्टर थोड़े से कम हो रहे हैं बाकि अच्छे दिन बैयार जल्दी आही जाएंगे फिलाल इस बंदे को मारके हम लोग वापस ही आये तब ही आए कि स्कॉर्ड और अब देखो यहां मेरी किसमत भाई क्या है मेरे साथ में अबंदों को स्पॉर्ट करते है यहां में नौक हो गया मगर बचने की उमिद थी अभी क्योंकि पॉल जिंदा था क्यों एक लाश बंदा मेरी हैल्फ अभी यह बस सकता हूं यह पॉल ने पूरी स्कॉर्ड को फिनिश किया मगर अब यार पॉल ने बहुत कोशिस की कि उमर को हाथ लाग के रिवाइव दे सके मगर क्या ही कर सकते हैं गेम में गलिच आए मतलब वो कह रहे है कि मैंने इतनी बाहर के लिए क्या फिलाल उसके बाद में पॉल के जरीए एक ओम का शॉट तो बहुत ही ओपी था लेकिन टीम से कैसे जीत होगे मिर भाई यहां यह टीम पहली जाल बिचा के बैठी थी तो भाई डिलीशेश चिकंडर तो आज नहीं मिला मगर गेम प्ले बहुत ही जादा ओपी था फाइट बहुत ही जादा गजब की थी अब अच्छे लेगी तो यह सपोर्ट के लिए ना मतलब तो चलो गाईज मैं भी मिलता हूं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जय हिंद वंदे मातरम एंड हाग ख्याल लखर अपना घर पे अच्छे से मास लाइक रखना टैम बहुत ही जादा बुरा चल ला है तो चलो मैं भी भी चलता हूं मिलूँ अगली वीड वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जय हिंद वंदे मातरम एंड थैंक्स वाजी गाईज बाई